Hello everyone, welcome to ZENITH GURU. तो आज का जो टॉपिक है वो हमारा क्या है, Gender and Politics. देखो Gender क्या होता है, Gender देखो हम इसमें दो टाइप में देखेंगे। एक Gender होता है हमारा बायोलॉजिकल डिफरेंस होता है, ठीक है, बायोलॉजिकल डिफरेंस होता है हमारा जिसको हम चेंज नहीं कर सकते, नेचुरल है वो। और एक होता है सोशल कंस्ट्रक्टेड आइडिया, यानी सोशल कंस्ट्रक्टेड होता है वो Gender, ठीक है। उसमें क्या होता है, एक्सपेक्टेशन होती है, सोशल एक्सपेक्टेशन होती है, ठीक है, स्टीरियोटाइप होता है। अब देखो हम एग्जाम्पल लेते हैं जैसे कि बॉय और, अ, गर्ल, क्योंकि Gender में ये दो, ये दो के बारे में पढ़ते हैं, एलजीबीटी के भी आते हैं, हम उसके बारे में भी डिस्कस करेंगे। अभी हम क्या बात करें, अभी हम सिर्फ मेल और फीमेल की बात करेंगे, ठीक है। बॉय और गर्ल की बात करते हैं। अब बॉय और गर्ल में क्या होता है, एक हमेशा स्टीरियोटाइप बना होता है कि जो बॉयज़ है वो रो नहीं सकते, they don't cry. क्यों? क्योंकि उनकी वीकनेस शो होगी। इसके कारण इससे क्या होता है, इनसे इम्पैक्ट भी पड़ता है जब बड़े होते हैं, यानी जब वो 18, 19, 20, यानी मान लो अगर वो 16 के भी होते हैं, 15 के भी होते हैं ना बॉयज़, तो वो रो नहीं पाते कभी। वो रोते भी है ना तो उनको ऐसा लगता है कि अगर वो रो लेंगे, if they cry, तो वहाँ जो लोग उनको टीज करेंगे, उसका मजाक उड़ाएंगे, तो इसलिए वो अपना पेन अपने अंदर ही दबा के रख देते हैं। तो इससे इम्पैक्ट पड़ रहा है कि वो दिक-, रो भी नहीं पा रहे हैं, अपना पेन जाहिर नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है। अगर यह, और हम एक और एग्जाम्पल लेते हैं कि जो गर्ल्स होती हैं उनको काइंड होना चाहिए, जेंटल होना चाहिए, ठीक है, वा-, मतलब ज़्यादा नहीं बोलना चाहिए, शांत रहना चाहिए, ठीक है। इस तरीके से बॉयज़ क्या राउडी होने चाहिए, नॉटी भी चलेंगे, कोई बात नहीं चलेगा, बॉयज़ है वो लड़के हैं, उनका कुछ नहीं कर, लेकिन लड़कियों को तो ससुराल जाना होता है, ये आपको हर फैमिली में मिलता है। मैं ये नहीं बोली कि सब फैमिली में यही होता है, लेकिन अभी भी अगर आप बात करोगे तो 70% फैमिली ऐसी होती है, मेरे अकॉर्डिंग 70% होती है, होती है, वैसे मुझे नहीं पता एग्जैक्ट कितनी होती है, लेकिन ऐसी फैमिली में होता है, मैक्सिमम फैमिलीज ऐसी होती हैं जहाँ पे ये चीज़ें बोली जाती हैं, ठीक है। लेकिन पह-, अगर हम पहले की बात करते हैं, यानी 1947 से पहले की बात करें, इंडिपेंडेंस से पहले की, तब तो ये बहुत और ज़्यादा था, लेकिन जब अभी जब 2024 की बात करें तो ये थोड़ा कम है अभी, लेकिन अभी भी है। हम ऐसे नहीं बोल सकते ये ख़त्म हो चुका है, ये Gender डिफरेंसेस अभी भी है, अभी भी एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। देखो ये हमारा था थोड़ा बैकग्राउंड हमने पढ़ा था कि ताकि आपको Gender के बारे में समझ आ जाए कि मैं क्या समझाना चाहती हूँ आपको। तो अब हम आते हैं अपने टॉपिक के ऊपर, ठीक है। This is a form of hierarchical social division. ये एक फॉर्म होता है हियरार्किकल सोशल डिवीजन का, जिसमें क्या होता है, मैन सबसे ऊपर होता है, विमेन नीचे होती है, ठीक है। But is rarely recognised, rarely recognized in the study of politics. The gender division tend to be understood as natural and unchangeable. Gender division के natural and unchangeable ऐसा कहा जाता है, ठीक है, समझा जाता है। लेकिन देखो हम बायोलॉजी की तो बात कर रहे हैं, हम सिर्फ बायोलॉजी की बात नहीं कर रहे हैं, यहाँ पे हम क्या बोल रहे हैं, जो सोशल जो सोशल एक्सपेक्टेशन होता है, स्टीरियोटाइप होता है, उसको क्या बताया, नेचुरल है, ये नेचुरल नहीं है, ये हमने बनाया है इसलिए है, ये नेचुरल नहीं था, इसको हम चेंज भी कर सकते हैं, लेकिन इसको क्या माना गया कि नेचुरल अनचेंजेबल है ये, पर ऐसा नहीं है, ठीक है। अब देखो this is reflected in sexual division of labour. ये हम सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर में हम पढ़ेंगे। देखो कैसे सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर में क्या होता है, जब मेल और फीमेल यानी जब गर्ल, अ, विमेन और मैन की बात करें, जो विमेन है वो क्या करेगी, काम करेगी घर के अंदर, यानी they work inside the, inside the house, जैसे कि फैमिली का, फैमिली को देखभाल करना, घर बच्चे ये सब संभालना, घर के काम करना। तो ये क्या हो गया सेक्सुअल डिवीजन, यानी Gender के बेसिस पे हमने वर्क को भी डिवाइड कर दिया। जो घर के अंदर काम करेगा वो कौन होगी, वुमेन होगी, और जो घर के बाहर काम करेगा वो कौन होगा, मैन होगा, ठीक है। जो बात, जो man do all the work outside the home, तो वो क्या हो गया हमारा सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर, यही होता हमारा। अब देखो अगर जो विमेन काम करे, जैसे खाना बना रही है, ठीक है, अब खाना बना रही है, अगर हम उसको प्रोफेशनल में बोलें तो वो क्या होता है, शेफ होता है। वही मैन बाहर जाके खाना बना सकता है क्योंकि वो काम है उसके लिए, उसके लिए उसको पेमेंट मिल रही है, तो वही खाना बनाने का काम वो बाहर जाके कर सकता है, ठीक है, लेकिन घर के अंदर नहीं कर सकती क्योंकि ये काम तो विमेन का है, ठीक है। तो यही क्या हमारा सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर है। अब इससे रिजल्ट क्या आता है, इससे रिजल्ट आता है, the result of this division of labour is that all the women constitute half of the humanity, their role in public और स्पेशली पॉलिटिक्स minimal in most societies. अब इनसे क्या होता है, जो विमेन का जो रोल है पब्लिक अफेयर्स में या पब्लिक पॉलिटिक्स में या पब्लिक, अ, लाइफ में, ये स्पेशली पॉलिटिक्स के अंदर वो बहुत कम होता है, बहुत मिनिमल रोल होता है। क्यों होता है? क्योंकि उनको तो यही बताया, जो सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर में तो यही बताया गया है कि जो विमेन है वो करेगी, women do all the work inside the house and man और do all the work in outside the home. तो ये हमारा सेक्सुअल डिवीजन ऑफ लेबर में दिया गया है। तो अब देखो इससे रिजल्ट क्या हुआ, जो इससे हुआ कि जो पब्लिक लाइफ है यानी जो पॉलिटिक्स, स्पेशली पॉलिटिक्स में, इसमें जो विमेन का रोल है वो बहुत कम है। अब हम बात करें जो पहले जो मैन थे, only man were allowed to participate in public sphere. अभी मैंने देखो इससे पहले मैंने आपको पूरी, अ, एग्जांपल देके बताया, मैंने आपको प्रॉपर। अब देखो ये हमारे जो है इसमें क्या पढ़ेंगे, पहले क्या होता है जो मैन था सिर्फ उन्हीं का ही, वो ही पार्टिसिपेट करते थे पब्लिक अफेयर्स में, पॉलिटिक्स में, ठीक है। लेकिन फिर धीरे धीरे जैसे विमेन फेमिनिस्ट मूवमेंट यानी फेमिनिस्ट की बात करेंगे अब, फैम, अब बोल, अब बोलोगे कि फेमिनिस्ट क्या होता होगा। फेमिनिस्ट मूवमेंट क्या होता है, जो एम्पावर करने के लिए होता है, विमेन को एम्पावर करने के लिए। वो कैसे, एजुकेशन से, ठीक है। Earlier only men were allowed to participate in the public affairs, vote and con-, contest public offices. सिर्फ मैन को ही अलाउ था वोट करने के लिए, पब्लिक ऑफिस में कंटेस्ट करने के लिए, पब्लिक अफेयर्स में पार्टिसिपेट करने के लिए, विमेन को नहीं था। लेकिन ग्रेज-, ग्रेजुअली ये भी चीज़ें होने लगी, ठीक है। Gradually the gender issue was raised. फिर ग्रेजुअली धीरे धीरे क्या हुआ, Gender इशू पॉलिटिक्स में आने लगा। फिर विमेन जो है डिफरेंट डिफरेंट पार्ट्स में, यानी ये जो Gender इशू सिर्फ इंडिया में नहीं है, ये ऑल ओवर वर्ल्ड में भी था। आप ये मत समझना कि सिर्फ Gender इशू सिर्फ इंडिया में था, ये ऑल ओवर वर्ल्ड में भी था, ठीक है।
Women in different parts of the world organize and agitated for equal rights. जो different different parts of the world है वहाँ पे भी जो वीमेन है वो एजिटेट करती थी, ठीक है, इक्वल राइट्स के लिए, जैसे कि राइट टू वोट के लिए अमेरिका में भी हुआ था। There were agitations in different countries for the extension of voting rights. Voting right को एक्सटेंड करने के लिए भी ये, अ, एजिटेशंस वगैरह होते थे, ठीक है। These agitation demanded enhancing political legal status of women. जो ये डेमो, जो एजिटेशन थे ये डिमांड करते थे political and legal status of women and improving the, improving their life, educational career opportunities. इनकी इम्प्रूव करना, क्या एजुकेशन इम्प्रूव करना, अपॉर्चुनिटीज़ को। अब जो मोर रेडिकल वुमेन थे जो चेंज लाना चाहती थी, यानी radical movements, movement aimed at equality in personal family life as well. अब वो क्या चाहती थी कि इक्वालिटी हो personal as well as family life में भी, तो वो कुछ रेडिकल मूवमेंट्स थी, जैसे कि वो जो मूवमेंट्स है उसे हम क्या बोलते हैं, उसे हम बोलते हैं फेमिनिस्ट मूवमेंट। अब ये कौन करती है, जो मोर रेडिकल वुमेन्स होती है, जो मूवमेंट्स होते हैं उसे हम क्या बोलते हैं, फेमिनिस्ट मूवमेंट है। जो क्या करती है, वो करते हैं इमेंसिपेशन, जो, अ, empowerment of, empowerment of women, यानी विमेन का एम्पावर करना, विमेन को क्या करना, एम्पावर करना, ठीक है। तो वो किस में आता है, हमारा फेमिनिस्ट मूवमेंट में आता है। फिर हम पढ़ते हैं कि in some in some parts of the world, for example Scandinavian countries, Scandinavian countries such as Sweden, ठीक है, Norway, Finland, the participation of women in public life is very high. जहाँ पे आप स्कैंडिनेवियन कंपनी देखोगे, मैं कंपनी बोली कंट्रीज देखोगे, जो स्कैंडिनेवियन कंट्रीज है वहाँ पे जैसे कि स्वीडन हो गया, नॉर्वे हो गया, फिनलैंड हो गया, यहाँ पे जो पार्टिसिपेशन है वीमेन का पब्लिक लाइफ में बहुत ज़्यादा हाई है, ठीक है। अब हमारे कंट्री में क्या है, ये अभी भी बहुत पीछे है वीमेन का पार्टिसिपेशन, अभी भी क्या है हमारा मेल डोमिनेटेड पैट्रियार्कल सोसाइटी है अभी भी स्टिल। आप ऐसे मत समझना कि इंडिया में अब वीमेन का डिफरेंसेस ये खत्म हो गया, Gender डिफरेंस खत्म हो गया, नहीं हुए, अभी भी कुछ कुछ एरिया में है, कुछ कुछ जगह पे है। आप ऐसे नहीं बोल, आप ऐसे नहीं बोलते प्रॉपरली ये चीज़ें खत्म हो चुकी हैं, अभी भी ये चीज़ें हैं, ठीक है। तो ये क्या होता है हमारा, अ, पैट्रियार्कल सोसाइटी अभी भी हमारा, तो ये जो हमारा फेमिनिस्ट मूवमेंट पड़ा, फेमिनिस्ट मूवमेंट क्या होता है, जो वुमेन्स वगैरह जो मूवमेंट करती है अपने राइट्स के लिए, ठीक है, इक्वालिटी के लिए, अपॉर्चुनिटीज़ के लिए, तो वो हमारे किस में आता है, फेमिनिस्ट मूवमेंट में आता है, टू एम्पावर द वीमेन, ठीक है। तो ये हमारा क्या है, हमारा ये जो टॉपिक था आज का Gender and Politics था। आगे हम पढ़ेंगे कि किस तरीके से जो विमेन है वो किस तरीके से उनको, उनके डिस-, जो पार्टिसिपेशन है वो किस तरीके से नहीं हो पा रहे थे, डिस्क्रिमिनेशन वगैरह किस तरीके से हो रहा था, वो सारा हम नेक्स्ट टॉपिक में पढ़ेंगे। आज के लिए हमारा टॉपिक यही था। आई होप आपको Gender और Politics के बारे में, यानी Gender का जो रोल है, यानी इम्पैक्ट है पॉलिटिक्स में, वो आपको समझ आ गया होगा। अब मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching.